हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जैसा कि आपको पता है, हम SSC JE civil engineering के आपके 2005 से लेकर आपका जो लास्ट एग्ज़ाम हुआ था मार्च 2021 में, उन सबके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं। अगर आपने हमारे बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, और इसके साथ के साथ अगर जो आपको पीडीएफ चाहिए हो तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इन पैराग्राफ से आपके काफ़ी क्वेश्चन निकल कर आएंगे। पहला क्वेश्चन है, rock form due to alternation of original structure due to heat and excessive pressure are called. ये क्वेश्चन आपका दो बार पूछा गया है, SSC JE 4 मार्च 2017 को और 1 मार्च 2017 को। अब हम इसे हिंदी में रिपीट करेंगे। ऊष्मा और अत्यधिक दाब के कारण मूल संरचना में परिवर्तन के कारण बनी चट्टान क्या कहलाती है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सेडिमेंट्री रॉक कहते हैं, इग्नियस रॉक कहते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक कहते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपके दिए गए ऑप्शन में से बी सही रहेगा। इसे कहते हैं इग्नियस चट्टान यानी आग्नेय चट्टान। ये पिघले हुए मैग्मा ऑक्सीजन और सिलिकॉन की अधिकता के शीतलन यानी ठंडेपन और क्रिस्टलीकरण के फलस्वरूप बनता है। अगर बात की जाए आग्नेय चट्टानों के एग्जाम्पल की, तो उसमें ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ट्रेप और डोलोमाइट होंगे। अगला होगा सेडिमेंट्री रॉक। इसके बारे में हम पढ़ेंगे। पृथ्वी की सतही प्रक्रिया जिसमें आपका अपक्षय, क्षरण, बारिश, हवा, लहर क्रिया और महासागर परिसंचरण के कारण इसकी उत्पत्ति होती है। सेडिमेंट्री रॉक में आपके एग्जाम्पल होंगे बलुआ पत्थर यानी सैंडस्टोन, चूना पत्थर यानी लाइमस्टोन। अगला पॉइंट है आपका मेटामॉर्फिक रॉक। इनकी मूल बनावट, संरचना और खनिज उच्च दबाव यानी हाई प्रेशर और टेम्परेचर के कारण बदल जाती है। इसमें आपके नीज, संगमरमर यानी मार्बल और क्वार्टाजाइट होते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका बिल्डिंग मटेरियल से है। सिंगल is यानी सिंगल क्या है? वाटर बॉन्ड पेबल्स है, या फिर विघटित लेटेराइट है, या क्रश्ड ग्रेनाइट है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सिंगल जो है सिंगल एक गोल मटोल छोटे भाटे अथवा कंकरी आकार का पत्थर होता है जो लेटेराइट चट्टान के अपक्षय से बनता है। ये कंकरी के नाम से भी जाना जाता है। सबसे छोटी कंकरी 6 एम एम से लेकर 30 एम एम तक ग्रेवल कहलाती है। इसकी बड़ी सिंगल तथा बड़े भाटे जो होते हैं वो बोल्डर के नाम से जाने जाते हैं। ये सड़क गिट्टी तथा कंक्रीट के मिलावे यानी एग्रीगेट के रूप में यूज किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, the maximum allowable slenderness ratio for axially loaded member carrying tension only is. यहाँ पर पूछा है केवल तनाव वहन कर रहे एक्सियली लोडेड मेंबर के लिए अधिकतम अनुमत तनुता अनुपात कितना रहेगा। यहाँ पर हम एक टेबल करेंगे साथ में। संरचना स्टील में जो हमेशा तनाव यानी टेंशन में रहता है उसका स्लेंडरनेस रेशियो अधिकतम 400 यानी 400 रहेगा। यहाँ पर आपको अवयव यानी मेंबर के प्रकार दे रखे हैं और अधिकतम तनुता अनुपात पूछा गया है। कंप्रेशन मेंबर जो डेड लोड ग्रहण करते हैं उनके लिए 180 रहेगा। कंप्रेशन मेंबर जो वायु और भूकंपीय भार ग्रहण करते हैं उनके लिए 250 रहेगा। टेंशन मेंबर जो छत ट्रस या ब्रेसिंग के लिए उपयोग किए जाते हैं उनके लिए 350 रहेगा और जो आपके टेंशन मेंबर अतिरिक्त लोड के लिए यूज किए जाते हैं उनके लिए 400 रहेगा। अगला क्वेश्चन है, according to I S 800 1984 the permissible stress in axial tension in steel is. पूछा है I S आठ सौ उन्नीस सौ चौरासी के अनुसार स्टील में एक्सियल टेंशन में अनुमत प्रतिबल कितना रहेगा। ये रहेगा आपका 0.6 F Y F Y minimum yield stress of steel. किसी टेंशन मेंबर की स्ट्रेंथ होगी खंड का शुद्ध क्षेत्रफल यानी सेक्शन का नेट एरिया इंटू अनुज्ञेय प्रतिबल यानी परमिसिबल स्ट्रेस। अगला क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the ratio of shear stress and shear strain of an elastic material is. पूछा है प्रत्यास्थ सामग्री के लिए अपरूपण प्रतिबल और अपरूपण विकृति का अनुपात क्या होता है।
इस टाइप के क्वेश्चन आपके हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रत्यास्था मापांक बराबर प्रतिबल अपान विकृति, इसे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी कहते हैं। आपका अपरूपण मापांक, अपरूपण प्रतिबल अपान अपरूपण विकृति, इसे एन और सी से प्रदर्शित यानी रिप्रेजेंट करते हैं तथा मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी या शियर मॉडुलस भी कहा जाता है। आपका आयतन मापांक यानी बल्क मॉडुलस, इसे डिफाइन करते हैं सीधा प्रतिबल अपान आयतन में विकृति से। बल्क मॉडुलस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? उपरोक्त तीनों मापांकों की इकाई newton mm square, kilo newton metre square अथवा किलोग्राम सेकेंड स्क्वायर मीटर होती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखने होंगे। अगला क्वेश्चन है आपका पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग से। The trap which is provided to disconnect the house drain from the street sewer is called, यानी घर की नाली को गली की मल प्रणाली से अलग करने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला जाल क्या कहलाता है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। मास्टर ट्रैप कहते हैं, इंटरसेप्टिंग ट्रैप कहते हैं, इंटरसेप्शन मैनहोल कहते हैं या फिर ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट। इसके आंसर में हम नंबर ऑफ ट्रैप्स करेंगे। सबसे पहला है आपका फर्स्ट ट्रैप यानी फ्लोर ट्रैप, इसे जो है दूसरा नाम है इसका नहानी ट्रैप। ये ट्रैप भवन के फर्श में निर्माण किया जाता है ताकि वॉश बेसिन, सिंक, बाथरूम आदि से जो भी अपशिष्ट जल होता है उसे बाहर किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है आपका पी ट्रैप। इस ट्रैप का भारतीय जल क्लोजेट के साथ प्रयोग किया जाता है। ये कच्चे लोहे या यूपीवी सीट के बने होते हैं। इस ट्रैप में पानी की सील भी होती है जो घर में अशुद्ध गैसों के प्रवेश को रोकती है। अगला पॉइंट है आपका एस ट्रैप का। ये पी ट्रैप के समान ही है, अंतर केवल इतना होता है पी ट्रैप को दीवार के माध्यम से जबकि एस ट्रैप को फर्श के माध्यम से आउटलेट के लिए उपयोग किया जाता है। अगला है आपका इंटरसेप्टिंग ट्रैप यानी अवरोधन ट्रैप। इस ट्रैप को सीवर बनाने के लिए सार्वजनिक सीवर से अशुद्ध गैसों के प्रवेश को रोकने के लिए सीवरेज निर्माण के अंतिम मुख्य छेद यानी होल पर प्रदान या प्रोवाइड किया जाता है। अगला पॉइंट है आपका ग्रीस ट्रैप। ये ट्रैप कचरे की तेल सामग्री इकट्ठा करने के लिए लगाया जाता है। इसका प्रयोग खाद्य प्रसंस्करण इकाई में होता है। लास्ट है आपका बोतल ट्रैप। गंदे गैसों के प्रवेश को रोकने के लिए ये जल वॉश बेसिन और सिंक के नीचे प्रयोग किया जाता है। ट्रैप से संबंधित क्वेश्चन अगर कोई भी आ जाता है तो आपको यहाँ से हेल्प मिल जाएगी।
अगला क्वेश्चन है, the amount of standard soap solution required to obtain a permanent lather with a water sample of known volume with constant shaking determines the total hardness is. पूछा है मानक साबुन के विलयन की मात्रा जो एक पानी के नापे गए आयतन में स्थिर तरीके से हिलाने पर स्थायी झाग बनाने हेतु तो आवश्यक होती है, संपूर्ण कठोरता को बताती है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, doctor Clark process, Hahner process, William process या फिर दुर्खीम प्रोसेस। तो ये आपका कहलाता है doctor Clark process. Option A आपका सही रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है आपका, Darcy Weisbach equation to calculate the head loss due to friction for flow through pipe is applicable when the flow through the pipe can be. पूछा है पाइप द्वारा प्रवाह के लिए घर्षण के कारण दाबोच्यता हानि का परिकलन करने के लिए नलिकाओं द्वारा कैसा प्रवाह होने पर डार्सी वैसबैच समीकरण लागू किया जाता है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। SSC JE 2014 में आपका क्वेश्चन पूछा गया था मॉर्निंग में। लेमिनार फ्लो कहते हैं, टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं, या फिर लेमिनार और टर्बुलेंट दोनों, या फिर सब क्रिटिकल फ्लो कहते हैं। तो इसे कहते हैं लेमिनार और टर्बुलेंट फ्लो। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। तो ये आज का हमारा SSC JE civil engineering के प्रीवियस ईयर पेपर का पार्ट ख़त्म हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।